गाइस, आप सभी लोगों का स्वागत है मेरे इस एक और नए वीडियो के अंदर। और आज का हमारा वीडियो जो होने वाला है वो होने वाला है hampi के अंदर। तो मैं कल रात को ही hampi के इधर इधर आ गया था और एक रूम लेके आज सुबह मैं यहाँ से घूमने के लिए आया है, पूरा hampi घूमेंगे और आपको जो यहाँ का एक्सपीरियंस है लोकल का और यहाँ का सारे जो जगह है, टेम्पल वगैरह है, वो सब मैं आपको आज दिखाने वाला हूँ। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो प्लीज़ लाइक करो, इस वीडियो को लाइक करो, इस चैनल को सब्सक्राइब करो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो। और चलो तब घूमते हैं पूरा hampi. तो दूसरा गाइस, hampi के अंदर आप ये केले देख सकते हो, कितने छोटे छोटे केले हैं यहाँ पे, एक उंगली के जितने यहाँ पे केले आपको देखने को मिलेंगे hampi के अंदर। तो यहाँ पे आपको सबसे ज्यादा ये छोटे छोटे केले देखने को मिल रहे हैं, जो मैंने यहाँ पे मतलब अब तक मैंने इतने छोटे केले नहीं देखे हैं, यहाँ पे पहली बार मैं ये छोटे केले देख रहा हूँ। तो गाइस, पीछे आप जो टेम्पल देख रहे हो वो विरूपाक्षा टेम्पल है, जो कि पंद्रह शताब्दी के अंदर बिल्ड हुआ था। और इस टेम्पल के अंदर आपको विरूपाक्षा भगवान का मूर्ति मिलेगा। ये टेम्पल बहुत बड़ा है, अंदर आपको मंकी भी देखने को मिलेंगे एंड एलिफेंट भी देखने को मिलेगा। तो अगर आप कभी यहाँ पे आते हो तो सबसे hampi का जो फेमस टेम्पल है वो सबसे बड़ा यही है, विरूपाक्षा टेम्पल। तो गाइस, अभी हम लोग जिस जगह पर आए हैं उसका नाम है हेमकूट परिसर टेम्पल। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये पीछे की साइड का पूरा ऐसा व्यू आता है इसका। ये आपको विरूपाक्षा मंदिर के एग्जैक्ट पास में ही आपको मिलेगा, तो आप यहाँ से पैदल भी जा सकते हो। बाकी सारी जो चीज़ें हैं उनके लिए आपको रिक्शा लेना पड़ेगा यहाँ से, ऑटो। तो वो आपको चार सौ पाँच सौ रुपये के अंदर पूरा दिन घुमाएंगे यहाँ पे, तो आप घूम सकते हो आराम से। बाकी ये पीछे की साइड का आप व्यू देख सकते हो, पूरा पत्थर से बना हुआ, ये पूरा का पूरा इधर से व्यू आता है। और अगर इसके हम ऊपर भी जाए जाएंगे अभी, और पीछे की साइड आप देख सकते हो कि ये वीर विरूपाक्षा टेम्पल पीछे की साइड आपको दिख रहा होगा। तो गाइस, ये जो मंदिर है वो कडले कालू गणेश भगवान के ऊपर मंदिर है। और यहाँ से आप देख सकते हो कि पीछे का जो व्यू है बहुत ही खतरनाक व्यू आ रहा है। आप यहाँ से आप अच्छा अपना फोटो शूट कर सकते हो। पीछे की साइड आपको यहाँ पे टेम्पल दिखेगा और अंदर की साइड जो है, आप बाहर की साइड जो है आपको यहाँ पे मस्त व्यू आएगा, तो आप यहाँ से फोटो वगैरह भी शूट कर सकते हो। और hampi का दूसरा टेम्पल है जो मैं एक्सप्लोर कर रहा हूँ। तो गाइस अभी मैं जिस टेम्पल के अंदर आया हूँ उसका नाम है कृष्णा मंदिर और ये कृष्णा मंदिर का कुछ इंटरफेस इस प्रकार से आपको देख सकते हो पीछे की ओर है। बाकी इसका यहाँ से व्यू आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छा देखने को मिलेगा। फोटोशूट वगैरह करना है तो वो आप यहाँ पे मस्त तरीके कर सकते हो। तो गाइस पीछे आप जो देख रहे हो वो नरसिम्हा भगवान का टेम्पल है यहाँ पे और यहाँ पे आपको नरसिम्हा भगवान की सबसे बड़ी मूर्ति मिल जाएगी। और यहाँ पे थोड़ा आपको फोटो अलाउड नहीं है तो यहाँ पे कोई फोटो नहीं खींच सकते। और मैं भी दूर से ही यहाँ पे वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ क्योंकि वहाँ पे भी अलाउड नहीं है वीडियो रिकॉर्डिंग का। तो गाइस अभी आपने पीछे जो टेम्पल देखा था नरसिम्हा टेम्पल, उसके अंदर आपने जो नरसिम्हा भगवान का जो आ, मतलब स्टोन देखा था, नरसिम्हा भगवान का जो स्टेच्यू देखा था, वो पूरा का पूरा जो स्टेच्यू है वो एक ही स्टोन से बना हुआ है। मतलब वो इतना बड़ा स्टोन था उसको आर्ट से पूरा एक स्टेच्यू बनाया है उसमें से। आपको यहाँ पे hampi के अंदर सबसे ज्यादातर ना, नारियल के पेड़ दिखाई देंगे, हर जगह नारियल के पेड़ ही हैं। और हमेशा नारियल के पेड़ से बच के रहना चाहिए क्योंकि जब वो ऊपर से गिरेंगे तो आप सीधा स्वर्ग में जाएंगे नारियल के पेड़, नारियल ऊपर गिरने से। तो नारियल के पेड़ के नीचे से जाते टाइम हमेशा ध्यान रखना चाहिए, अगर मर गए तो आप सीधा स्वर्ग में जाएंगे। तो गाइस मैं इस मंदिर के पास से जा रहा था और ये दो छोटे बच्चे मुझे यहाँ पे मिले हैं, तो ये कुछ यूट्यूब में कहना चाहते हैं। क्या कहना चाहते हो? तो ये बच्चे कहना चाहते हैं कि आप मेरे वीडियो को देखो, लाइक करो, सब्सक्राइब करो और subscribe करो And like करो और शेयर करो दूसरों के साथ।
Subscribe and like share.
ओके,
इस वीडियो पे वन के लाइक आना चाहिए।
हाँ ये देखो ये बोल रहे हैं तो अभी तो आना ही चाहिए वन के। Okay
bye bye.
Bye. तो गाइज मैं यहाँ पे अब <laughs> रोड के ऊपर आ गया हूँ और यहाँ से वापस से मैं एक लिफ्ट लेने की ट्राई कर रहा हूँ। hampi के अंदर ट्राई करता हूँ, अगर मिल जाए तो अच्छा है। जैसे आप मुझे कमेंट करके बताओ क्या hampi में लिफ्ट मिल सकता है कि नहीं मिल सकता है। छोटा छोटा लिफ्ट चाहिए, इतना बड़ा भी नहीं, लेकिन क्या मुझे hampi के अंदर यहाँ पे लिफ्ट मिल सकता है? बाकी नहीं तो मुझे एक प्लेस है वहाँ पे जाना है, वो तकरीबन वन किलोमीटर तक का है, देखते हैं, वरना तो मैं हाँ पैदल ही चला जाऊँगा। लेकिन अगर लिफ्ट मिल जाता है तो अपना टाइम बच जाएगा। देखते हैं hampi में ट्राई करते हैं लिफ्ट मिलता है कि नहीं। गाइस मुझे hampi में लिफ्ट मिल गई है पहले यहाँ पे। What's your name? तो मल्लिका भैया ने मेरे को यहाँ से लिफ्ट दी है आगे तक के लिए, thank you भैया। तो गाइस अभी मैं पहुँचा हूँ वो है भीमा गेटवे hampi के अंदर का। और यहाँ का आप ये देख सकते हो स्ट्रक्चर बिल्कुल ही मतलब एक अमे, एक अमेजिंग आर्ट की तरह बना हुआ है। आप पीछे देख सकते हो ये पत्थर का जो ये नेचुरली है, ये किसी इंसान के बना हुआ बस का नहीं है, ये नेचुरली पीछे आप देख सकते हो बना हुआ है। और ये यहाँ पे बहुत ही मतलब मैं बता नहीं सकता इतना खूबसूरत यहाँ पे ये जो आप देख सकते हो व्यू देखने को मिल रहा है यहाँ से। अभी मैं ऊपर जाऊंगा। बाकी गाइस यहाँ पे ये जगह पूरी सुनसान पड़ी है, आप पीछे देख सकते हो।
इस जगह पे आप पीछे देख सकते हो व्यू तो बहुत अच्छा है, लेकिन यहाँ पे कोई बंदा नहीं दिख रहा है। मुझे लगा ये कोई टूरिस्ट प्लेस होगा और यहाँ पे लोग होंगे, लेकिन यहाँ पे कोई भी बंदा नहीं है, पूरा सुनसान जगह पड़ा है। लेकिन है बहुत अच्छा व्यू, देखने में बहुत ही मज़ा आया। बस अभी यहाँ से मैं निकल रहा हूँ वापस से रोड की ओर, देखते हैं आगे क्या है। बाकी ये जगह बहुत ही मस्त है, आप यहाँ से देख सकते हो पूरा इसका व्यू कितना खतरनाक व्यू है। यहाँ का नाम है भीमा गेटवे। हो सकता है एक समय पे ये गेट रहा हो आने जाने के लिए, लेकिन अभी तो मुझे नहीं लगता कि यहाँ से कोई भी लोकल लोकल पीपल भी यहाँ से कभी आना जाना रहता होगा। बहुत ही नॉर्मल है, यहाँ पे कुछ है ही नहीं। बाकी व्यू बहुत खतरनाक है। बाकी लोग मुझे यहाँ पे कोई भी नहीं दिखा अब तक तो, मेरे से यहाँ पे मेरे अलावा और कोई भी नहीं है। पूरा शांत एरिया है। पीछे पीछे देख सकते हो पूरा शांत एरिया है, यहाँ पे कुछ भी नहीं है। तो गाइस आप पीछे जो देख रहे हो ना वो ब्रदर स्टोन है और उसका स्टोरी मैंने फोटो बना के आपको डाला है। बाकी पीछे आप देख सकते हो कि रियल इसका फोटो आपको कुछ पीछे इस प्रकार का दिखेगा, जहाँ पे आपको दो बड़े पत्थर हैं वो एक दूसरे के ऊपर पड़े हैं। तो आप पीछे देख सकते हो कि ये एक प्राकृतिक मतलब कि नेचुरली है जो बहुत ही पुराना जमाने से बना हुआ है और इसका जो पूरा स्टोरी है वो मैंने आपको फोटो के अंदर डाल के दिया है। बाकी यहाँ का व्यू देख सकते हो बहुत ही मस्त है। आप हर जगह देखोगे तो आपको बड़े बड़े पत्थर इतने मिलेंगे और ये इतने बड़े बड़े पत्थर है ना कि इनमें बहुत सारे टनों का वजन है। आप देख सकते हो पीछे की ओर पूरा व्यू यहाँ से दिख रहा है आपको। इस साइड से देखोगे तो ये भी पूरा व्यू मस्त दिख रहा है। गाइस hampi जो है ना वो बहुत ही शांत जगह है, यहाँ पे आप आराम से रिलैक्सेशन फील कर सकते हो। hampi जो है वो ज़्यादातर टेम्पल से घिरा हुआ पूरा सिटी, पूरा विलेज सिटी है hampi, वो पूरा टेम्पल से घिरा हुआ है। यहाँ पे बहुत ज़्यादा टेम्पल है, आप जितने देखोगे उतने कम टेम्पल है। यहाँ पे हर जगह पे बहुत ज़्यादा टेम्पल है। दूसरा यहाँ पे स्टोन वगैरह का आर्ट जो है वो बहुत ज़्यादा है, तो आपको hampi में ये सब कुछ ज़्यादा देखने को मिलेगा। गाइस अभी मैं आ गया हूँ अंडरग्राउंड शिवा टेम्पल के अंदर, आप देख सकते हैं। गाइस आप पीछे देख सकते हो कि ये अंडरग्राउंड शंकर भगवान का शिव टेम्पल है। ये पूरा का पूरा जो टेम्पल है वो यूँ मान लो कि जो ज़मीन का जो लेवल है उसके अंदर बना हुआ है। तो बहुत ही अच्छा टेम्पल है ये, आर्किटेक्चर बहुत ही अच्छा बना हुआ है इसका, स्टोन का है पूरा और बहुत पुराना टेम्पल है। तो गाइस अभी मैं आ चुका हूँ बैंड मीनार के अंदर, आप देख सकते हो पीछे का व्यू कुछ इस प्रकार का दिखता है। यहाँ पे आगे जाने के बाद मुझे बैंड मीनार मिलने वाला है। यहाँ पे दो तीन चीज़ें हैं, मस्जिद वगैरह है, बैंड मीनार है और आगे हज़ारा रामा टेम्पल है, तो मैं वो जो वो भी जाके देखने वाला हूँ। तो अभी मैं यहाँ को ये एक्सप्लोर करता हूँ। और अब देखो यहाँ से व्यू बहुत ही ज़्यादा मस्त आ रहा है। यहाँ पे कोई पब्लिक नहीं है सिवाय मेरे, पूरा खाली पड़ा है ये। तो गाइस आप पीछे देख सकते हो कि ये वॉच टावर है, मतलब कि यहाँ से जो पहरे पहरेदार होते थे वो यहाँ से निगरानी रखते थे। तो पीछे की साइड जो ये देख सकते हो वो वॉच टावर है। तो पीछे की साइड जो आप देख रहे हो वो बहुत ही पुराने समय का मस्जिद है। यहाँ पे वो बहुत पुराने समय का रहा होगा मस्जिद। पीछे की साइड जो है वो मस्जिद है। तो गाइस अभी मैं आया हूँ हज़ारा रामा टेम्पल के अंदर। आप देख सकते हो कि पीछे ये हज़ारा रामा टेम्पल है। मैं जा रहा हूँ वापस से अब दूसरी जगहों पे। तो आप बाहर से भी देख सकते हो कि ये हज़ारा रामा टेम्पल है। यहाँ पे आप देख सकते हो ये हज़ारा रामा टेम्पल है। तो गाइस अभी हम लोग यहाँ पे गुप्त कक्ष के अंदर आ चुके हैं। यहाँ पे मैं अभी एक गुप्त कक्ष के अंदर जाने वाला हूँ, तो देखते हैं अंदर क्या है। वैसे पीछे जो देख रहे हो वो एक राजा महाराजों का महानवी प्लेटफॉर्म है। इसके अंदर राजा महाराजा मतलब बैठ के बातें वगैरह करते थे। वो पीछे आप देख सकते हो कि प्लेटफॉर्म जो दिख रहा है आपको, इसके ऊपर ये महानवीर महानवीर प्लेटफॉर्म करके है, जहाँ पे राजा महाराजा बैठ के बातें वगैरह करते हैं। वैसे ऊपर मैं आ चुका हूँ। ऊपर का कुछ नज़ारा इस प्रकार से है, आप देख सकते हो। ऊपर से hampi का नज़ारा किस प्रकार से आपको दिख रहा है, देख सकते हो कि ऊपर से ये बहुत ब्यूटीफुल दिखता है यहाँ पे। और ये देख सकते हो ये प्लेटफॉर्म है जिसके ऊपर मतलब उस टाइम पे राजा महाराजा जो यहाँ के हुआ करते थे वो बैठते बैठ के बातें किया करते थे।
तो गाइस आप पीछे जो देख रहे हो वो काले पत्थर की बनी हुई पुष्करणी है और इतिहास के हिसाब से ये माना जाता है कि ये पुष्करणी के जो पत्थर है वो पूरे hampi में कहीं पे नहीं मिलता, इसको और जगह से ही लाया गया है बनाने के लिए। तो गाइस ये आप देख सकते हो ये पूजा का कुंड है, मतलब कि यहाँ पे जब पूजा होती थी तो यहाँ पे लोग नहाने आते थे और पूजा के लिए ये यूज़ किया जाता था ये कुंड। तो गाइस अभी मैं आया हूँ क्वीन बाथ के अंदर और आप देख सकते हो कि ये यहाँ का क्वीन बाथ है और ये राजा महाराजाओं के महाराजाओं के ज़माने का है क्वीन बाथ। और यहाँ पे जो क्वीन थी वो यहाँ पे मतलब नहाने के लिए आते थे। तो आप ये देख सकते हो कि ये क्वीन बाथ यहाँ पे आप देख सकते हो पूरा ये किस प्रकार का ये क्वीन बाथ आपको दिख रहा है। तो अभी मैं आ गया हूँ माधव रंगा मंदिर के अंदर और देखते हैं यहाँ पे किस प्रकार का मंदिर है। तो आप बाहर से देख सकते हो कि इसका जो स्ट्रक्चर है कुछ इस प्रकार का है। यहाँ से आपको ये दिखेगा, यहाँ का इसका स्ट्रक्चर कुछ इस प्रकार का है। अभी अंदर की साइड आप देख सकते हो। तो ये माधव रंगा मंदिर है, यहाँ पे इतना ज़्यादा वो नहीं है, टूरिस्ट यहाँ पे कोई नहीं दिख रहा। मंदिर अच्छा है, ठीक है। सिर्फ यहाँ पे एक हनुमान जी का स्टेचू है जो हम मैं उस साइड है वो मैं देखने जा रहा हूँ। यहाँ पे मैं एक आपको एक चीज़ दिखाना चाहता हूँ, वो है यहाँ पे ये हनुमान जी का स्टेचू, जो कि आप पूरे hampi में किसी भी जगह पे ये रंगा माधव रंगा मंदिर के अंदर आप देख सकते हो। ये ये स्टेचू हनुमान जी का माधव रंगा मंदिर के अंदर आपको देखने को मिलेगा। बाकी ये मंदिर कुछ इस प्रकार का है। तो गाइस यहाँ पे सबसे पहले मैं जाने वाला हूँ जनाना प्रांगण के अंदर, जो कि शायद इस साइड है। तो गाइस अभी आप जो देखने वाले हो वो यहाँ पे सारे बुद्धिस्ट जो बुद्धिस्ट जो पैनल्स है ना वो देखने वाले हो, यानी कि बुद्धिस्ट की जो वास्तुकला है पुरानी वो सब आप यहाँ पे अभी देखने वाले हो।
तो यहाँ पे आपको ज़्यादातर बुद्ध और जैन की जो स्टोन की जो आर्ट बनी हुई है ना, वही देखने को मिलेगी। आप देख सकते हो ये सब जैन के आर्ट बनी हुई है। हम्म तो ये सारी जो चीज़ें हैं ना वो सब ऑब्जेक्ट मेटल के बने हुए ऑब्जेक्ट है जो बहुत सारे पुराने टाइम के हैं। आप देख सकते हैं ये सारे ऑब्जेक्ट को। तो ये सब पुराने टाइम के जो स्टोन वगैरह से बने हुए मेटल वगैरह के बनी हुई चीज़ें हैं वो है सब। ये पोट्स वगैरह है। ये जो मूर्तियां हैं वो हजारों साल पुरानी है। तो गैस म्यूजियम को घूमने के बाद अभी मैं आगे की ओर बढ़ रहा हूँ और पीछे की आप ये ऊपर ये टावर देख सकते हो कितना बड़ा है। मेरे पीछे जो देख रहे हो वो है लोटस महल, यहाँ का फेमस महल है। तो गैस पीछे आप देख रहे हो वो हाथीशाला है। यहाँ पे ये राजाओं के महाराजाओं के टाइम पे हाथीशाला हुआ करते थे। और इस साइड जो आप देख रहे हो वो है पहरी कक्ष, मतलब यहाँ पे जो पहरेदार जो थे वो यहाँ पे रुका करते थे, उसको पहरी कक्ष कहा जाता।